आप सबका अपने विश्वसनीय YouTube channel thoughts of youth में। तो देखिए दोस्तों कि इस जो वीडियो है, ये वीडियो में आपको बताऊंगा कि Python, Java और C++ में तीनों में से आपको आपके प्लेसमेंट के लिए कौन सी जॉब लैंग्वेज जो है वो अच्छी रहेगी। मतलब हर कोई आजकल देखिए कि IT sector में जाने से आ, मतलब इंटरेस्ट आ रहा है IT sector में, IT sector में जॉब करे या IT sector के जो भी लैंग्वेजेस है, जो भी कंप्यूटर की लैंग्वेजेस है या कंप्यूटर के बारे में बहुत स्टूडेंट जो है उनको इंटरेस्ट आ रहा है, वो फिर कंप्यूटर फील्ड के हो या अदर फील्ड के हो। तो इसी हिसाब से मैं एक वीडियो लेके आया कि जिसमें मैं कंप्यूटर स्टूडेंट को भी बताऊंगा और अदर स्टूडेंट को भी बताऊंगा कि आपको कौन सी लैंग्वेज में जो है कि आपको कौन सी लैंग्वेज सीखनी है, कौन सी लैंग्वेज में आपको अच्छा पैकेज अच्छा प्लेसमेंट मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों कि इसके थ्रू तीन लैंग्वेजेस है जिसमें Python, Java और C++, ये तीन तीनों लैंग्वेज में से आपको किस लैंग्वेज में अच्छा आपका फोकस करना है। तो बहुत बच्चे इन तीन लैंग्वेज में कंफ्यूज हो जाते हो जाते हैं कि किस लैंग्वेज में हमको अपने फ्यूचर डिसाइड डिसाइड करनी है। तो देखिए दोस्तों कि इसमें सबसे पहले Python, इसके बाद Java और उसके बाद C++, तीनों को मैं आपको आपके सामने रखूंगा और तीनों में से आपको मैं बताऊंगा कि किस लैंग्वेज में बाद में लास्ट जो वीडियो होगा लास्ट में मैं आपको प्रेफर करूंगा कि किस लैंग्वेज में आपको आपका जो है पूरा टाइम जो है देना है। तो सभी से पहले इसको समझिए दोस्तों कि किस तरह से आपको आ, किस लैंग्वेज को आपको सिलेक्ट करना है, इसके लिए पूरा वीडियो देखिए दोस्तों, तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो देखिए दोस्तों कि which language is best for the placement, मतलब प्लेसमेंट के वक्त आपको कौन सी लैंग्वेज जो है करनी है कि जिसके थ्रू आपको अच्छा प्लेसमेंट मिलेगा। तो इसी बात को हम ध्यान रखते हुए दोस्तों देखिए कि क्या होता है कि जब आप Python के बारे में सोचिए कि जब Python होता है तो Python इजी टू लर्न होता है, मतलब हर कोई लड़का इसे आसानी से सीख सकता है, चाहे वो कंप्यूटर फील्ड का हो या अदर फील्ड का हो। तो वैसे ही हर कोई ब्रांच हो, लाइक हर कोई डिपार्टमेंट का भी लड़का हो या आ, मतलब लड़का हो या आदमी हो या कोई भी हो, कोई भी एनी पर्सन आसानी से सीख सकता है ये लैंग्वेज। तो उसके बाद क्या है कि जिन लड़के जो स्टूडेंट्स होते हैं कि जिन्हें सिस्टम Programming में बहुत इंटरेस्ट होता है कि सिस्टम Programming में उन्हें अपने फ्यूचर दिखाई देता है, तो उन बच्चों को क्या मेरा सलाह होगी कि वो Python यूज़ करें, क्योंकि ऑल जो सिस्टम Programming होते हैं उसमें Python का यूज जो है वो ज़्यादा होता है। तो जब दोस्तों देखिए कि वर्चुअल रियलिटी हो या ऑगमेंटेड रियलिटी हो या मशीन लर्निंग हो या एआई हो या मीन्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो इन सारे बातों में जो है अगर इसमें आपको इंटरेस्ट है तो आप Python सीख सकते हैं। Python को ही आपको भर देना है और Python को ही आपको ज़्यादा आप प्रेफरेंस देना है। क्यों? क्योंकि मशीन लर्निंग जो फील्ड होती है या ऑगमेंटेड रियलिटी जो होती है या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो फील्ड होती है उसमें जो Python का है, Python का बेसिक पूरा आपको वो आपको मिल मिल जाएगा। तो आपको Python ही सीखना है अगर आपको इसमें इंटरेस्टेड है तो। अब दोस्तों देखिए कि Python ही जो लेटेस्ट लैंग्वेज है अभी लेट, मतलब C++ और Java से जो Python जो लेटेस्ट लैंग्वेज है, तो क्या Python ही सीखना चाहिए? C++ से Java में जो फंक्शन है वो Python में ज़्यादा होंगे या C++ में और Java में अगर कम है, तो ऐसा कोई लड़का सोच सकता है। तो ऐसी बात नहीं है, C++ Java और Python ये डिफरेंट लैंग्वेज है, इनमें कोई कॉम्बिनेशन नहीं कि जो Python है जो C++ या Java से बहुत बेहतर है, या Java जो है वो सी सी और Python से बहुत ज़्यादा बेहतर है। तो आपको समझना पड़ेगा कि आपको किस फील्ड में जॉब करनी है, तो उसी फील्ड में आपको समझना पड़ेगा कि किस लैंग्वेज को आपको ज़्यादा प्रेफरेंस देना है। तो उसके बाद देखिए दोस्तों कि उसके बाद Java का मैं आपको बता देता हूँ। तो ये Java, तो Java में क्या होता है दोस्तों कि write once and run anywhere, मतलब आप इसे कोई भी कौन सा सॉफ्टवेयर हो, कौन सी कोई, कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो, कहीं भी प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंस, कहीं भी आप उसे आसानी से रन कर सकते हैं। तो उसके बाद ही देखिए सिक्योर एप्लीकेशन है, मतलब जो सिक्योर एप्लीकेशन रहते हैं जो कंपनीज में बनाए जाते हैं, तो उसमें Java का जो है, Java का पार्ट मोस्टली इंपॉर्टेंट होता है। तो अभी बहुत बच्चे सोच मतलब ऐसा दिखने को मिल रहा है कि बहुत बच्चों के मन में ऐसा आ रहा है कि Java का अभी जो प्लेटफॉर्म है वो अभी कम हो रहा है इंडस्ट्री में। तो ऐसी कोई बात नहीं है, Java का प्लेटफॉर्म जो है वो कम नहीं हो रहा है, लेकिन Java जो है वो डिफरेंट मतलब जो कंपनीज है या ज़्यादा कंपनी में नहीं यूज़ होती है, लेकिन जो कंपनी में यूज़ होती है उसमें उसका बहुत ही बेसिक पार्ट या ऐसे बहुत कंपनीज है कि जिसमें Java अभी भी चल रही है। तो ऐसा डरने का कोई बात नहीं है कि Java का जो प्लेटफॉर्म है वो अभी नीचे आ रहा है और Python का और C++ का बढ़ रहा है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। तो देखिए दोस्तों more companies base in Java, तो मैं आपको पहले बता दिया कि मोर कंपनीज है, अभी भी बहुत कंपनीज है कि जो Java पे ही डिपेंड है, Java पे ही उनका बेस है और Java पे ही वो वर्क कर रहे हैं। तो जिस कंपनी में देखिए कि एंड्रॉयड डेवलपमेंट है, एंड्रॉयड डेवलपमेंट में आपको इंटरेस्ट है, अगर आपको एंड्रॉयड डेवलपमेंट के बारे में कुछ भी मालूम है तो आप Java को प्रेफरेंस लीजिए। अगर आपको एंड्रॉयड डेवलपमेंट में ही आपको अपना फ्यूचर दिखाई दे रहा है तो आपको Java ही करना है, आपको C++ और Python नहीं करना है। तो एंड्रॉयड डेवलपमेंट के लिए जो स्टूडेंट्स है मैं उन्हें सजेस्ट करूंगा उनको Java ही करना है, उससे कोई अदर लैंग्वेज करनी नहीं है। जो जिन्हें एंड्रॉयड डेवलपमेंट ही चाहिए वो Java की प्रेफरेंस करे। तो उसके बाद ही दोस्तों देखिए कि उसके बाद C++ देखिए, तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है, आप सबको पता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, मोस्टली कंपनी में यूज़ किया जाता है कि मोस्ट कंपनी जो है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी में अभी अभी के टाइम ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी में C++ ही यूज़ हो रही है। क्यों? क्योंकि फंक्शन जो है जो अच्छे है, या आपको जो वेरिएबल्स है, जो मतलब बेसिक नॉलेज जो है, बेसिक नॉलेज Java में अपना C++ में ज़्यादा है, किससे? Java और Python से। और एक बात है कि जो सबसे फास्टर लैंग्वेज कौन सी है, क्योंकि ये, ये जो सवाल है ये सभी पूछ रहे हैं कि सबसे फास्टर लैंग्वेज कौन सी है, क्योंकि फास्टर लैंग्वेज इसलिए सवाल पूछ रहे हैं कि देखिए कि अगर फास्टर लैंग्वेज होगी तो टाइम बचेगा, टाइम बचेगा तो ज़्यादा काम होगा और कम टाइम में वो काम आपका ज़्यादा टाइम हो जाएगा। तो उसकी उसी के तौर पे सब लोग पूछ रहे हैं कि सर फास्टर लैंग्वेज बताओ कि फास्टर लैंग्वेज कौन सी है कि जिसको हम ध्यान में रख सके या जिसको हम आसानी से भी सीख सके और उसमें बहुत बड़ा फ्यूचर्स है। तो मैं आपको कंडक्ट करूंगा कि वो जो सब सारे सारी फैसिलिटी जो है वो C++ में है। क्योंकि इसमें देखिए दोस्तों कि सबसे बेहतर या सबसे ज़्यादा कंपनी में यूज़ की जाने वाली लैंग्वेज जो है वो C++ है और फास्टर है, सबसे ज़्यादा फास्टर लैंग्वेज है। अगर आपको अपने देखिए कि अगर मेरे हिसाब से अगर तीनों लैंग्वेज में से आपको कौन सी लैंग्वेज प्रेफर करनी है तो मैं आपको C++ ही प्रेफरेंस करूंगा, क्योंकि देखिए दोस्तों कि C++ जो है फास्टर लैंग्वेज है सी Python और Java से, और इसका जो डिमांड है C++ का डिमांड भी बहुत ज़्यादा है। आप कई प्लेसमेंट के वीडियोस देख सकते हैं, आप कई प्लेसमेंट जिन जिनका प्लेसमेंट हुआ है उनको पूछ सकते हैं कि जो रिकमेंड जो है प्लेसमेंट में ज़्यादा से ज़्यादा रिकमेंड जो या ज़्यादा से ज़्यादा सवाल जो है या ज़्यादा से ज़्यादा बेसिक कंसेप्ट जो है वो C++ के स्टूडेंट को पूछते हैं, क्योंकि C++ में जो वो फैसिलिटी है जो Java और Python में कम दिखाई दे रही है। C++ में ज़्यादा अगर आपका भविष्य अगर देखिए कि आपका जो ज़्यादा मतलब आपके अपॉर्चुनिटी जो है आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटी C++ में है, तो C++ में ही आपको अपना फ्यूचर दिखाई दे रहा है। अगर आपको किसी लैंग्वेज के बारे में कुछ पता ही नहीं है, कुछ IT sector के बारे में पता नहीं है या कुछ इंडस्ट्री के बारे में पता नहीं है, तो मैं आपको प्रेफरेंस करूँगा कि आप सीधे सीधे C++ को पकड़िए और अभी से उसको सीखना चालू कीजिए। अगर आप Python और Java सीख रहे हैं और आपको कुछ पता ही नहीं है कि आपको क्या करना है क्या नहीं, तो आप करके वो कुछ फ़ायदा नहीं है। लेकिन किसी को कुछ पता ही नहीं कि इंडस्ट्री में क्या चल रहा है, कौन सी लैंग्वेज चल रही है, तो आपको मैं सलाह दूंगा कि आपको C++ ही करनी है। C++ में आपको जो है अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है और फास्टर लैंग्वेज है, जो कंसेप्ट है वो कंसेप्ट ज़्यादा से ज़्यादा आपके C++ में क्लियर हो जाएंगे। और अगर आपका C++ क्लियर हो गया तो Java और Python ही आपको ईजी जाएगा, उसमें कोई हार्डनेस आपको नहीं आएगी। लेकिन C++ जो है जो पूरा कंसेप्ट है वो पूरे जो सारी इंडस्ट्रीज है, सारी इंडस्ट्रीज में सबसे ज़्यादा जो है वो C++ ही यूज़ किए जा रहे हैं। तो इसी के तौर पर मैं ये जो वीडियोज़ है वीडियो बनाया है, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। जाना जिन बच्चों को अभी तक इन तीनों लैंग्वेज में कन्फ्यूजन है तो वो इससे कमेंट में बॉक्स में भी पूछ सकते हैं कि कौन सी लैंग्वेज उनको प्रेफर करनी चाहिए या किस लैंग्वेज या किस फील्ड में उनको इंटरेस्ट है, या एआई में है या मशीन लर्निंग में है या देखिए कि एंड्रॉयड डेवलपमेंट है, वेब डेवलपमेंट में, किस में उनको इंटरेस्ट है और उस इंटरेस्ट के हिसाब से उनको कौन सी लैंग्वेज करनी चाहिए वो मैं आपको बता दूंगा। तो कमेंट बॉक्स में आप मैसेज भी कर सकते हैं। तो इसी के तौर पे ये वीडियो हो जाएगी ख़त्म। तो चलिए दोस्तों कि हम बाद में हम देखते हैं कि कौन कौन से टॉपिक जो है टॉपिक में आपको बताऊंगा कि जिस पे थ्रू आपको पूरा इंडस्ट्री का नॉलेज भी आ जाएगा। ऐसे भी वीडियो में बना दूंगा कि जिससे आपको इंडस्ट्री में क्या चल रहा है, कौन सी लैंग्वेज चल रही है, किस कंपनी में आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करनी है, तो उस कंपनी की वीडियोज़ भी मैं आपको लाता रहूँगा और ऐसे ही आपको वीडियोज़ है वो ज़्यादा से ज़्यादा बनाता रहूँगा। तो देखिए दोस्तों।